हेलो दोस्तों, आप सभी का AllAboutSocius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की इग्नू सीरीज़ है। यहाँ पे आज हम लोग इग्नू सीरीज़ में एक नए विचारक ब्रोनिस्ला कैस्पर Malinowski, जिन्हें हम लोग सिर्फ Malinowski के नाम से जानते हैं, इनके बारे में आज से हम लोग इनकी क्या विचारधारा रही है, इन्होंने समाजशास्त्र में क्या योगदान दिया है, इसके बारे में इग्नू के बुक पे आधारित हम लोग डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। आज हम लोग इनका एक संक्षिप्त जीवन परिचय देखेंगे कि इन्होंने अपने पूरे जीवन काल में ऐसे कौन-कौन से कार्य किए या फिर ये किन जो अध्ययन थे उनसे संबंधित रहे। तो आज इनके जीवन का एक संक्षिप्त जीवन परिचय हम लोग समझेंगे। ये जो टॉपिक है ये पूरी की पूरी तरह से इग्नू मटेरियल पे ही आधारित है। यहाँ पे Malinowski का नाम आते ही एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट आता है कि इनको सामाजिक मानव शास्त्र का पिता भी बोला जाता है। सामाजिक मानव शास्त्र का पिता इन्हें बोला जाता है या फिर इनको आधुनिक मानव शास्त्र का भी पिता बोला जाता है। तो ये दोनों फैक्ट्स Malinowski से जुड़ा हुआ है, इनके अलावा और कोई नहीं है। यहाँ पे ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि विभिन्न परीक्षाओं में ये पूछा जाता है कि जो सामाजिक मानव शास्त्र है उसके पिता कौन है या फिर आधुनिक मानव शास्त्र जो है उसके पिता कौन है। तो ये दोनों ऑप्शन में सिर्फ और सिर्फ Malinowski आते हैं। इनका जन्म 7 अप्रैल 1884 में पोलैंड में हुआ था। यहाँ पे एक और आप लोगों को कंट्रोवर्सी देखने को मिलेगा कि इग्नू की जो पुस्तक है इसमें पोलैंड दिया हुआ है, लेकिन वहीं पे अगर आप लोग विकीपीडिया को देखेंगे तो वहाँ पे ऑस्ट्रिया हंगरी दिया हुआ है। यहाँ पे ये जो ऑस्ट्रिया हंगरी की बात की गई है, चूँकि उस समय ये सारा जो एरिया था पोलैंड से संबंधित और ऑस्ट्रिया हंगरी से संबंधित, ये सभी एक में ही था, लेकिन उस समय विभाजन की स्थिति थी तो कहीं कहीं पे पोलैंड दिया गया है और कहीं कहीं पे ऑस्ट्रिया हंगरी, इसलिए ये दोनों के दोनों जो है हंगरी है या फिर ऑस्ट्रिया हंगरी या फिर पोलैंड, ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि Malinowski से ही जुड़ा हुआ है कि इन्हें कभी-कभी पोलैंड भी दे दिया जाता है, कभी ऑस्ट्रिया हंगरी भी पूछ दिया जाता है। दोनों ऑप्शन में आप लोगों को पता होना चाहिए कि Malinowski का जन्म स्थान वहाँ पे माना जाता है।
अगर ये बात करें कि Malinowski कहाँ के मानव शास्त्री माने जाते हैं, तो ये एक पोलिश ब्रिटिश मानव शास्त्री माने जाते हैं। तो पोलिश ब्रिटिश मानव शास्त्री मानने का अर्थ ये है कि ये पोलैंड से संबंधित हैं, शायद इसीलिए इग्नू के बुक में पोलैंड ही दिया हुआ है। अब यहाँ पे दूसरा फैक्ट ये निकल के आता है कि पीएचडी जो है इनका, इसका थीसिस जो था ये था on the principle of the economy of thought, जो कि 1908 में प्रकाशित हुआ था। यहाँ पे ये इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि विभिन्न जो विचारक हैं उनकी जो पीएचडी उन्होंने की थी आखिर में किस टॉपिक से किया था, ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछ दिया जाता है। तो Malinowski का जो पीएचडी का टॉपिक था वो था on the principle of the economy of thought. ये जो अपना इनकी मेन मुख्य पढ़ाई थी ये गणित और भौतिकी में हुई थी। तो ये कहीं ना कहीं जो गणित है और भौतिक शास्त्र है इसके ये काफ़ी ज़्यादा एक बोलेंगे मुख्य विचारक के रूप में हमें नज़र आते हैं। और यहीं पे अगर आप देखेंगे तो Malinowski का किनशिप एल्जेब्रा का कॉन्सेप्ट भी आप लोगों को दिखता है। जो किनशिप एल्जेब्रा का कॉन्सेप्ट है वो भी आप लोगों को Malinowski से ही जोड़ के दिखता है। तो गणित से आप लोग याद कर सकते हैं कि चूँकि ये गणित से ही पढ़ाई किए थे और भौतिकी से, तो किनशिप एल्जेब्रा जो है ये भी मैथमेटिक्स से रिलेटेड ही है। तो इन्होंने एल्जेब्रा को ही किनशिप में जोड़ के देखा था। इस प्रकार से आप लोगों को याद हो जाएगा कि किनशिप एल्जेब्रा जो है वो Malinowski से कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ है। यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट इससे जुड़ा हुआ है कि जब ये अपनी पीएचडी कर रहे थे उस समय इन्होंने जेम्स फ्रेजर की जो पुस्तक है गोल्डन बाउ, ये किसकी पुस्तक है? ये जेम्स फ्रेजर की पुस्तक है जो कि जादू पे आधारित ये पुस्तक है। इसका इन्होंने काफ़ी डीपली अध्ययन किया था और इस कारण से इनकी जो अपने पूरे जीवन पर्यंत इनकी जो रचनाएं रही हैं उस पर इस पुस्तक का प्रभाव देखने को मिला है। यहाँ पे एक और विचारक हैं विल्हम उंट, ये भी Malinowski से काफ़ी जुड़े हुए हैं और Malinowski के ऊपर विल्हम उंट का काफ़ी प्रभाव देखने को मिलता है। जीवन के सांस्कृतिक पक्षों के लिए ये विल्हम उंट से प्रभावित थे। तो Malinowski का जो भी अध्ययन रहा है उसमें अगर सांस्कृतिक पक्षों की अगर बात करें तो इसके लिए ये जो प्रभाव इनके ऊपर देखने को मिला ये था विल्हम उंट का।
1916 में ऑस्ट्रेलिया के आदिवासियों तथा मैलू द्वीप के लोगों पर प्रकाशित प्रबंध के लिए उन्हें DSc की डिग्री प्रदान की गई थी। यहाँ पे एक फैक्ट और निकल के आता है कि आप सभी को ये पता है कि Malinowski जो है वो ऑस्ट्रेलिया के जो ट्रोबियन द्वीप था उसका उन्होंने अध्ययन किया था। वहाँ की जो जनजातियाँ थीं वहाँ उनका अध्ययन रहा है। तो यहाँ पे एक फैक्ट और भी है कि ऑस्ट्रेलिया से इंटरेस्टिंग फैक्ट है, आप लोग समझिएगा, एक स्टोरी की तरह समझेंगे आप लोग तो ये आप लोगों के माइंड में सेट हो जाएगा कि उस समय ऑस्ट्रेलिया से पोलैंड के रिश्ते काफ़ी अच्छे नहीं थे और जब ये ऑस्ट्रेलिया पोलैंड से ऑस्ट्रेलिया गए थे अध्ययन करने के लिए तो ऑस्ट्रेलिया ने इन्हें अपने जो देश था वहाँ पे नहीं रख के बल्कि उन्हें ट्रोबियन द्वीप पे भेज दिया था एक प्रवासी की तरह कि आप वहाँ जाके अगर आपको कुछ अध्ययन करना है या आपको क्या करना है आप वहाँ जाके कर सकते हैं। इस प्रकार से वे ट्रोबियन द्वीप पे गए और वहाँ पे जब उन्होंने ट्रोबियन जो आदिवासी थे उनका उन्होंने अध्ययन काफ़ी करीब से किया था, या ये कहें कि ये लगभग 2-2.5 सालों तक वहीं पे रहे थे। और ऐसा बताया जाता है कि वो एक टेंट डाल लिए थे और वहीं पे वो उन्हीं के बीच में रह के उनकी भाषा भी उन्होंने सीखा था। लगभग लगभग उनको 6 महीने लगा था उनकी भाषा सीखे थे। और फिर उनका रहन सहन कैसा है, किस प्रकार से वो अपनी लाइफ स्टाइल उनकी है, इस सारे का उन्होंने बहुत ही बारीकी से अध्ययन किया था। और यहीं से ये फैक्ट निकल के आता है कि Malinowski ऐसे प्रथम व्यक्ति थे या विचारक थे जिन्होंने सहभागी अवलोकन प्रारंभ किया था। तो सहभागी अवलोकन पद्धति जो है, जो कि अध्ययन में यूज की जाती है, ये Malinowski की देन है। और वहाँ पे उन्होंने उनके साथ रह के उनकी भाषा, उनके रहन सहन, हर चीज़ का काफ़ी बारीकी से अध्ययन किया था। इसी को क्षेत्रीय अध्ययन पद्धति भी कहते हैं। तो इसको सहभागी अवलोकन को ही हम क्षेत्रीय अध्ययन पद्धति भी कहते हैं। तो ये सारी छोटे छोटे फैक्ट्स हैं जो कि एक दूसरे से अगर आप लोग को रिलेट करके समझेंगे तो कभी नहीं भूलेगा। इनके समकालीन विचारक हैं रेडक्लिफ ब्राउन, दरखाइम और फ्रायड। ये भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि उस समय के यहाँ पे रेडक्लिफ ब्राउन, दरखाइम, फ्रायड Malinowski के समकालीन थे, अर्थात ये चारों के चारों विचारक जो हैं वो एक ही काल से संबंधित हैं, एक ही टाइम पीरियड इन लोगों का अध्ययन कर रहा है। और ये इसमें भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि जो ब्राउन थे और दरखाइम और फ्रायड, ये लोग भी ऑस्ट्रेलिया की जनजाति जो थे या वहाँ की सामाजिक संरचना कैसी थी वहाँ का अध्ययन कर रहे थे। ये आप सभी को पता होगा कि दरखाइम ने ऑस्ट्रेलिया के अरुंटा जनजाति का अध्ययन किया था। तो इस प्रकार से ब्राउन, दरखाइम और फ्रायड भी Malinowski के ही समय काल में वहाँ के अर्थात ऑस्ट्रेलिया के जनजातियों का अध्ययन कर रहे थे। लेकिन इसमें और भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि ये चारों को पता नहीं था कि हाँ कोई वहाँ पे और भी अध्ययन कर रहा है। तो ये कहीं ना कहीं ये चारों के चारों एक दूसरे से अनभिज्ञ थे, किसी को किसी के बारे में पता नहीं था। यहाँ पे 1913 में Malinowski की एक पुस्तक है the family among the Australian Aborigines. तो इस पुस्तक को अपने आप में एक महत्वपूर्ण पुस्तक मानी जाती है और इस पुस्तक के बारे में रेडक्लिफ ब्राउन के द्वारा एक कमेंट किया गया था। उन्होंने कहा था कि आदिम संस्कृति का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाली अगर कोई पुस्तक रही है, सबसे अच्छी सर्वश्रेष्ठ पुस्तक अगर रही है तो वो रही the family among the Australian Aborigines. तो ये अपने आप में एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि ये आखिर में किसने कहा था कि आदिम संस्कृति का वैज्ञानिक अध्ययन करने वाली सर्वश्रेष्ठ पुस्तक the family among the Australian Aborigines है, तो ये रेडक्लिफ ब्राउन ने कहा था। यहाँ पे रेडक्लिफ ब्राउन की बात चली है तो दरखाइम जो है, दरखाइम एक प्रकार्यवादी हैं, ये आप सभी को भी पता है, और Malinowski भी एक प्रकार्यवादी माने जाते हैं। तो Malinowski के ऊपर एमिल दरखाइम का प्रभाव काफ़ी देखने को मिला था। यहाँ पे एक और फैक्ट निकल के आता है कि मैक्सिको के पब्लो इंडियन का भी इन्होंने अध्ययन किया था। और इसके साथ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जब सेकेंड वर्ल्ड वार हो रहा था, जब द्वितीय विश्व युद्ध हो रहा था, उस समय ये अमेरिका के येल यूनिवर्सिटी जो थी वहाँ पे अध्यापन का कार्य ये कर रहे थे। और वहाँ पे चूँकि वर्ल्ड वार चल रहा था इसलिए वो वहाँ से कहीं और नहीं जा सकते थे। उस समय उनको मौका मिला था मैक्सिको के पब्लो इंडियन का अध्ययन करने के लिए। तो ये भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण फैक्ट है।
अब यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि Malinowski, जैसा कि मैंने अभी बताया कि एक प्रकार्यवादी माने जाते हैं, तो इनकी जो प्रकार्यवादी सिद्धांत की अभिव्यक्ति है कि आखिर में इनकी ऐसी कौन सी पुस्तक है जिसमें इनके प्रकार्यवादी सिद्धांत का प्रभाव हमें देखने को मिलता है या उसकी व्याख्या इन्होंने किया है, तो वो पुस्तक है a scientific theory of culture, जो कि 1944 में प्रकाशित हुई थी। ये पुस्तक भी अपने आप में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। विभिन्न परीक्षाओं में पूछा गया है कि a scientific theory of culture किसकी पुस्तक है। यहाँ पे ये भी इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स आप लोगों को मिल गया कि इन्होंने अपना प्रकार्यवादी सिद्धांत जो है वो इसी पुस्तक में दिया है। 1942 में 58 वर्ष की आयु में अमेरिका के न्यू हेवन शहर में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो इस प्रकार से Malinowski से संबंधित कुछ फैक्ट्स थे जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। अब यहाँ पे इनकी कुछ प्रमुख कृतियाँ हैं, उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं कि इनकी प्रमुख कृतियाँ कौन-कौन सी हैं। पहली जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट कृति है वह है the family among the Australian Aborigines, जो कि 1913 में प्रकाशित हुई थी। दूसरी पुस्तक है Argonauts of the Western Pacific, तो यहाँ पे ये पुस्तक भी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो कि 1922 में प्रकाशित हुई थी। Crime and custom in savage society, ये जो वहाँ की सेवेज सोसाइटी थी वहाँ पे किस प्रकार का क्राइम या अपराध की प्रवृत्ति देखने को मिलती है या वहाँ की परंपरा या फिर जो ट्रेडिशंस वगैरह हैं, कस्टम्स हैं, वो किस प्रकार के हैं, तो ये इसकी व्याख्या इन्होंने 1926 के प्रकाशित अपनी पुस्तक crime and custom in savage society में की है। Sex and repression in savage society, तो इसमें इन्होंने किस प्रकार के उन लोगों के यौन व्यवहार होते हैं इसके बारे में इन्होंने अपनी इस पुस्तक में चर्चा की है, जो कि 1927 में प्रकाशित हुई थी। The sexual life of savages, जो कि 1929 में प्रकाशित हुई थी। अपने आप में ये जो जितनी इनकी कृतियां हैं Malinowski की मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, अर्थात इसमें से ये हम नहीं कह सकते हैं कि ये कृति कुछ ज़्यादा इम्पॉर्टेंट नहीं है, इसको छोड़ सकते हैं, ऐसा नहीं हम कह सकते हैं। इसमें जितनी भी इनकी पुस्तकें हैं अपने आप में उतनी ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखती हैं। इनकी एक पुस्तक है coral gardens and their magic, तो यहाँ पे कोरल गार्डन में लोग किस प्रकार से जादू करते थे, जादू की प्रवृत्ति देखने को मिलती थी, तो coral gardens and their magic में इन्होंने इसकी व्याख्या की है, जो कि 1935 में प्रकाशित हुई थी। फ्रीडम एंड सिविलाइजेशन, जो कि 1944 में प्रकाशित हुई थी। The dynamics of cultural change, ये भी इनकी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पुस्तक है, जो कि 1945 में प्रकाशित हुई थी। A diary in the strict sense of the term, जो कि 1967 में प्रकाशित हुई थी। तो दोस्तों ये Malinowski से संबंधित इनकी कुछ महत्वपूर्ण कृतियां हैं जो कि आप लोगों को ज़रूर से याद रखना है। इसमें कोई भी जो ऐसी बुक है कि हम स्किप नहीं कर सकते हैं, छोड़ नहीं सकते हैं, सारी की सारी बुक्स याद करने के तरीके भी अच्छे हैं। ये आप लोगों को ये पुस्तक तो आप लोगों को पता चल गया कि the family among the Australian Aborigines जो है अपने आप में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि इसी के बारे में रेडक्लिफ ब्राउन ने बोला था कि ये पुस्तक जो है, जो वहाँ के जो आदिवासी थे या वहाँ की जो उनकी किस प्रकार की संस्कृति है उसका वैज्ञानिक अध्ययन करने में ये पुस्तक अपने आप में महत्वपूर्ण स्थान रखती है। तो इसी पुस्तक के बारे में उन्होंने ये कमेंट किया था। वहीं पे इनकी Argonauts of the Western Pacific, ये भी आप लोगों को पता होगा कि जो हमारा ऑस्ट्रेलिया का जो एरिया है वेस्टर्न पैसिफिक से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ से अगर हम वर्ल्ड का मैप आप लोग थोड़ा सा देखेंगे और उसे जोड़ के देखेंगे तो ये पुस्तक भी आप लोगों को याद हो जाएगी। Crime and custom in savage society, sex and repression in savage society, the sexual life of savages, तो सेवेजेस से इन्होंने 3 पुस्तकें लिखी हैं। यहाँ पे coral gardens and their magics, freedom and civilization, the dynamics of cultural change और diary in the strict sense of the term, तो ये इनकी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं। उम्मीद है दोस्तों आज का लेक्चर जो है आप लोगों को अच्छे से समझ में भी आ गया होगा, कुछ इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। और इसका जो नेक्स्ट लेक्चर होगा इसमें हम लोग Malinowski के जो कौन कौन से विचार हैं, इन्होंने समाजशास्त्र में किन विचारों के प्रति अपना योगदान दिया है, तो इसके बारे में हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। इग्नू सीरीज है चूँकि, तो इसलिए Malinowski का जो टॉपिक है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा डिटेल में हम लोगों को समझना है और इनका जो थ्योरी है या कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी काफ़ी ब्रॉड हैं। तो हो सकता है कि 6 या 7 लेक्चर Malinowski पे सिर्फ अकेले बन जाएगा, बट फिर भी हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, अच्छे से समझेंगे, क्योंकि एक बार Malinowski को समझ लेंगे तो हम लोगों को ये आसानी रहेगी कि कभी भी कोई भी इस तरीके का अगर क्वेश्चन आता है तो आप लोग ईज़िली समझ सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो एक बार समझना ज़्यादा अच्छा है बार बार पढ़ने से। तो आप लोग अगर हमारा लेक्चर पसंद आता है तो लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, हमें कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को लेक्चर कैसा लगता है। धन्यवाद।